और आज हम आपको बताने पाला है कि कैसे Ubuntu में आप जो है screen record कर सकते हैं अपना तो इसके लिए आपको करना यह कि screen recorder simple है screen recorder जो है so download करना है screen recorder download करने के लिए आप Ubuntu के software center कौन करें जैसे कि Ubuntu 16.04 में है तो यहाँ पे सबसे उपर में right side में होगा मतलब क्या बोलते हैं उसको start ब मतलब आपको software जो center होता है उसका वह launch करना यह इस तरीके का दीखेगा कुछ software center उसके बाद search button में आपको search करना है screen recorder screen recorder screen recorder और hit enter search करना शुरू कर देगा search होने दीज़े उन्तू software center में पता नहीं क्यों search होने बहुत टाइम लगता है जबकि internet fast होता है तो यहां बहुत सारा screen recorder आ गया है तो और इसी में से किसी एक को आप डाउनलोड कर सकते हैं लेकिन उसमें से सबसे बढ़िया screen recorder जो हमको लगा है वह है वोको screen आप screen recorder टाइप करके सीधे टाइप करें वोको screen ठीक है वोको screen आगया वोको screen और इस तरीके का कुछ दिखेगा आप गौर से इसका logo देख लिजे इसका rating अच्छा है यह अकेला ऐसा screen recorder है जो कि आपको मतलब इतना अच्छा quality देगा screen recording का और साथ में कम MB का देगा कम MB बहुत ही कम एकदम कम MB का बनाएगा लेकिन एकदम HD में देगा और इसी का compare करें OBS से OBS का screen recorder है बहुत ही advanced से OBS screen recorder लेकिन OBS screen recorder का quality इससे घटिया होता है मतलब उतना अच्छा नहीं होता है लेकिन अगर आप बहुत सारा customize करना चाहते है तरह तरह का चीज लाना चाहते है रिकॉर्ड करना चाहते है डेक्सटप पे अपना face भी रिकॉर्ड करना चाहते है और भी बहुत सारा चीज तो आप OBS चूच करें और नहीं तो वोको वोको स्क्रीन में भी है फेस रिकॉर्डिंग का ओफ्षन है लेकिन और ज्यादा कुछ नहीं ज्यादा ओप्षन नहीं है लेकिन आप मतलब ओ उबीस से बहुत सारे ओफ्षन कस्टमाइज कर सकते हैं लेकिन उसमें उसतना क्वालिटी नहीं देता है जितना इसके वोको इसक उसका साइच जो बनाता है बहुत ही ज्यादा बनाता है इसलिए वोको स्क्रीन एकदम कम साइज बनाता है ताकि आप YouTube पे अपलोड करेंगे तो एकदम आसानी से हो जाएगा इस समय हम जो रिकॉर्ड कर रहे हैं वह भी वोको स्क्रीन से ही रिकॉर्ड कर रहे हैं आपको OBS भी है मेरे पास आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर मेरे पास OBS है OBS देख लगते हैं लेकिन मैं OBS यूज नहीं कर रहा है क्योंकि OBS बहुत ही ज्यादा लार्ज फाइल बनाता है इसका क्वालिटी को अच्छा नहीं होता इसलिए मैं वोको स्क्रीन रिकॉर्डर OBS लिए आपको क्वालिटी को त्यागना होगा इसके लिए आपको डाउलोड करना होगा OBS अगर आप उबुन्तु सॉफ्ट्रे सेंटर में आप OBS टाइप किजिएगा सर्च मारिये OBS स्टूडियो तो आ गया है लेकिन यह ऑफिस्चल वर्जन नहीं है यह जो है यह दूसरे के दौरा बनाया गया लेकिन इसको इंस्टॉल करने के बावजूद भी जो है तो यह काम नहीं करता है पता नहीं क्यों करता है और कहने हैं मत्तु सॉफ्ट्रे सेंटर में OBS का ज Synaptic Package Manager जाब करते ही आ गया ऊपर में यह कुछ ही इस तरीकिक हैका सिनेब्स प्केज मेरचर इसको आपको Golden करना है मारे डाउन्長 करतें हैं ठीक है लॉंच करने पासवर्ट मालओ करें पासवर्ट तें एचे और जब वह लाउंच हो जाया तो उसमें search करना आ है OBS ठीक देख सकते हैं कि Ubuntu स्क्राइब को जूम इन जूम आट कैसे करते हैं तो यहां पर आप टाइब की जो OBS और इंटर उसके बार स्पेस देखे इस्टूडियो टाइब की जैस टी यू डी आई ओ स्टूडियो देखिए स्टूडियो ओविए स्टूडियो आ गया फास नमर पर इसलिए मेरे इसमें जो है ग्रीन कलर का दिख रहा है लेकिन इस्टूड ने होगा तो आप इसको चेक इन कर दिजेगा और इसके बाद यहां पर अपलाई है इस पर क्लिक कर दिजेगा और उसके बाद पास्वार्ट माइएगा या फिर कभी कभी नहीं भी मांगता है और इस्टॉल करना शुरू कर देगा यह इंस्टॉल किजेगा तो उसके बाद आपका OBS इंस्टॉल हो जाएगा और उसके बाद OBS लाउंच करने के बाद यह देख सकते हैं यह आपका एरिया है जहां पे आप बहुत सारा चीज़ सेट अप करेंगे और नीचे में सीन क्रेट करेंगे यहां पे स्ट्रीम भी कर सकते हैं इससे रिकॉर्ड के अलावा तो आप OBS कैसे चलाते हैं अगर यह सिखना है तो आप जाके यूटूब पे औ आप सेटिंग कर लेते हैं सेटिंग में याद रखे यह मोनीटर और बिल्ट इन अप्लिकेशन स्टूडियो और यह दुनों चेक होना चाहिए क्योंकि इसमें से एक जो है डेस्टॉप में अगर आपको गाना बचा रहा है उसको रिकॉर्ड करने के लिए है और दूसरा आ लिव एक्स टूसिटीफोर रहने दे लॉसलेस पर मत क्लिक किजेगा इससे आपका इसके वीडियो फाइल का साइज बढ़ जाएगा यहां पर हम वीडियो फाइल का साइज भी छोटा रखना चाहते हैं ताकि क्वालिटी क्वालिटी जो है सो ठीक रहा है लेकिन जादा फ उसके कैमरा कैमरा पर अगर आप सेलेक कर दीजेगा तो यह एक वीडियो लॉंच कर देगा जिसमें आपका जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा मेरा फेस देख सकते हैं तो यह लॉंच कर देता है तो इससे होता यह है कि बैसे किली मतलब आपका कैमरा लॉंच कर देगा आप अपना फेस भी रिकॉड करना चाहते हैं और आप अपना डेक्स्तॉप भी रिकॉड करना चाहते है तो यहां पर दखें तो अफ देखें आपको कुछ लगता है। अर्सके ओपर चाहते इतंतर हैं तक कि आपका जरुवत नहीं इसको नीचे ही और वेब केम को हम बंद कर देते हैं तो इससे आपका वेब केम आउन हो जाएगा और मांकी सब्सेटिंग मैंने बता दिया और स्टार्ट ए स्टॉप पे क्लिक करना इससे आप पहुज भी कर सकते हैं अगर आप पहुज करेंगे तो OBS का Tutorial मैं इस चैनल पर बनाऊंगा हो सकता है तो उसके बाद आप देख सकते हैं हो सकता है फ्यूचर में अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो बंच चुका होगा वो OBS का वीडियो तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं हिंदी में हो भी तो उमीद करते हैं को